नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। दोस्तों, घटना चक्र सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम लोग विज्ञान के अध्याय तीन को पढ़ेंगे। इससे पहले हम लोगों ने कुल दो अध्याय को कवर कर लिया है। उम्मीद है आपने उसे अच्छे से तैयार किया होगा। सारे प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और आप इसे अभी से तैयार करते जाएँ। इसे तैयार करने से पहले आप पिछले के दो लेसन को एक बार जरूर रिवाइज कर लें और कोशिश करें कि आप जो है वीडियो को पॉज करके सारे प्रश्नों को लिख लें। अगर आपके पास बुक है फिर भी आप लिखें, क्योंकि अगर आप लिखते हैं तो आपको चीज़ें याद होती है। और अगर आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं, वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं हमारा साइंस का लेसन थ्री। हमारा अध्याय है यांत्रिकी, ठीक है। तो चलिए पहला प्रश्न देखिए क्या कहता है कि एक व्यक्ति जो है संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर लेता है, ठीक है, तो तराजू की रीडिंग पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ध्यान दीजिए, एक व्यक्ति जो है संवेदनशील तराजू पर खड़ा है और वह अगर सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग जो है क्या होगी, घट जाएगी। एक और बात, अगर वह गहरी सांस जो है अगर बाहर भी छोड़ता है तो भी तराजू की रीडिंग घट ही जाएगी, ध्यान रखें आप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या है, साधारण यंत्र जो होता है ये किस प्रकार व्यक्ति की सहायता करता है। तो ध्यान रखें, साधारण यंत्र जो है ये कम बल का प्रयोग करके उतने ही मात्रा में काम करने में सहायता करता है, साधारण यंत्र, ठीक है। इसमें जो है हमें क्या लगता है, बल लगता है कम और काम भी उतना हो जाता है। चलिए अब जैसे मान लीजिए कि कुएं से पानी निकालना, ठीक है, अगर आप बिना जो है घिरनी के निकालते हैं तो आप देख लीजिए आपको बल कम लगेगा ज़्यादा, बिल्कुल ज़्यादा बल लगेगा। लेकिन अगर आप घिरनी निकाल देते हैं, घिरनी लगा के आप फिर पानी निकालते हैं तो आपको ज़रूर कम बल लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, वॉशिंग मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ध्यान रखिए, वॉशिंग मशीन जो है अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है। अपकेंद्रीय बल, अभी केंद्रीय बल भी ऑप्शन में रहता है, तो ध्यान रखें वॉशिंग मशीन अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करता है। अगला है, हवाओं में किस प्रकार की ऊर्जा होती है। तो ध्यान रखिए, हवाओं में केवल गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है, हवाओं में केवल गतिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट है, सड़क पर चलने की अपेक्षा बर्फ पर चलना कठिन क्यों होता है? तो ध्यान रखिए, सड़क पर हम जो चलते हैं उससे ज़्यादा कठिन होता है किस पर चलना? बर्फ पर। क्यों? क्योंकि देखिए, बर्फ में सड़क की अपेक्षा कम घर्षण होता है, ठीक है, जो फ्रिक्शन है बर्फ में जो है कम होगा सड़क के अकॉर्डिंग, इसलिए जो है जब घर्षण कम होगा तो चलने में प्रॉब्लम आएगी, हम फिसल सकते हैं, गिर सकते हैं, इसीलिए। अगला है, किसने न्यूटन से पूर्व बता दिया था, बताया था कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है? तो ध्यान रखिए, न्यूटन से पहले ये बताने वाले थे ब्रह्मगुप्त। ब्रह्मगुप्त ने बताया था कि सभी वस्तुएँ पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है। अगला है, काफी आसान क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने दिया था? तो ध्यान रखिए, आइजैक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दिया था। नेक्स्ट है, अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े क्यों नहीं रह पाते? तो ध्यान दीजिए, अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह पाते क्योंकि वहाँ जो है गुरुत्व का अभाव होता है। अगला प्रश्न है, यदि सूर्य एवं पृथ्वी की दूरी दोगुनी हो जाए, मतलब वर्तमान में जो है इसकी दोगुनी हो जाए, तो पृथ्वी पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा? तो देखिए, यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी अगर दोगुनी हो जाती है तो लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल जो है ये एक चौथाई हो जाएगा, ध्यान रखें। अगला है, गुरुत्वीय त्वरण का मान कहाँ न्यूनतम होता है? तो ध्यान रखें, गुरुत्वीय त्वरण का मान न्यूनतम भूमध्य रेखा पर होता है और इसका मान जो है सर्वाधिक अधिकतम ध्रुवों पर होता है। ये चीज आप ध्यान रखें, कई दफा ये सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। नेक्स्ट है, कहता है अगर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल लुप्त हो जाए, ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल जो है ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है ये अगर लुप्त हो जाए तो क्या होगा? तो ध्यान रखिए, यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल लुप्त हो जाए तो वस्तु का भार जो है शून्य हो जाएगा, लेकिन द्रव्यमान वही रहेगा। ठीक है, बहुत कंफ्यूजिंग ऑप्शन रहता है इसमें कि द्रव्यमान शून्य हो जाएगा, भार वही रहेगा, अपरिवर्तित रहेगा। लेकिन ध्यान में क्या रखना है कि यदि गुरुत्वाकर्षण बल लुप्त हो जाए तो वस्तु का भार जो है वो शून्य हो जाएगा, लेकिन द्रव्यमान सेम रहेगा। अगला है, कृत्रिम उपग्रह जो है किस प्रकार पृथ्वी से ट्रैक किया जा सकता है? तो ध्यान रखिए, कृत्रिम उपग्रह जो है डॉपलर इफेक्ट, डॉपलर प्रभाव से पृथ्वी से ट्रैक किया जाता है। अगला है, किस कार, किस बल के कारण उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता है? तो ध्यान रखिए, उपग्रह जो है पृथ्वी का चक्कर लगाता है केंद्राभिमुखी बल के कारण। केंद्राभुखी केंद्राभिमुखी बल, केंद्र की ओर जो बल लगता है, ठीक है। चलिए अगला कह रहा है लिफ्ट में किसी व्यक्ति को अपना भार अधिक कब मालूम होगा? तो ध्यान रखिए, जब लिफ्ट जो है त्वरित होकर ऊपर जा रही होती है तो व्यक्ति को अपना भार अधिक लगता है। आपने इसे महसूस किया होगा। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, लोलक की कालावधि टाइम पीरियड किस पर निर्भर करता है? तो ध्यान रखिए, लोलक का जो टाइम पीरियड है ये उसके लंबाई पर निर्भर करता है, ठीक है। फिर कहता है कि लोलक घड़ियां जो है ये गर्मियों में सुस्त हो जाती है, क्यों? क्योंकि उसकी लंबाई जो है बढ़ जाती है, ठीक है, और उसका टाइम पीरियड तो लंबाई पर ही निर्भर करता है, ध्यान रखें। नेक्स्ट है, लड़की बैठी झूला झूल रही है, यदि वह खड़ी हो जाए तो आवर्तकाल में क्या परिवर्तन आएगा? तो ध्यान रखिए, यदि लड़की बैठी झूला झूल रही है और वह खड़ी हो जाए तो आवर्तकाल जो है ये घट जाएगा। नेक्स्ट है, पृथ्वी का पलायन वेग कितना होता है? तो ध्यान रखें 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड ये पृथ्वी का पलायन वेग होता है। इसी वेग से जो है अगर आप कोई चीज फेंकते हैं तो वो पलायन कर जाएगा। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होने का क्या कारण है? क्या कारण है कि वहां पर वायुमंडल नहीं होता? तो ध्यान रखिए, इस पर जो है गैस अणुओं का पलायन वेग उनके वर्ग माध्य मूल वेग से कम होता है, मतलब वहां जो है टिक नहीं पाता है, इसलिए वहां जो है गैस के अणु जो है वहां ठहर नहीं पाते, इसलिए वो जो है वहां पर वायुमंडल का निर्माण नहीं हो पाता है। अगला है, पेंडुलम घड़ी जो है तीव्र गति से चलती है, तो शीतकाल में पेंडुलम गति तीव्र गति से चलती है, और अब गर्मी में तो वो सुस्त हो जाती है क्योंकि उसकी लंबाई बढ़ जाती है। तो ये था हम लोग का घटना चक्र अध्याय तीन। सारे क्वेश्चन काफ़ी बेसिक क्वेश्चन है, आप सभी इसमें जानते होंगे। एक दो क्वेश्चन अगर आपको मिस हो रहा है तो आप उसे अच्छे से तैयार कर लीजिए, ऐसे आपका रिवीजन हो रहा है। लगातार इस सीरीज से बने रहें। अगर आपको ये अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। आप एक काम करें, सारे प्रश्नों को जरूर लिखते चलें। धन्यवाद।